कौन है पंडित मोहित पंडे जोने तीन हजार लोगों की कठिन परक्षा में मिला अवल दर्जा क्या ये 22 वर्ष्य युवक सभाल पाएगा आयोध्याराम मंदर के एक मुख्य पोजारी की भूमिका दोस्तो आयोध्या में श्रीराम जन्म भूमी के उद्गाटन की तयारियां जोरो शोरो से चल रही हैं एक तरफ जहां प्रभुष्य श्रीराम के आयोध्या नगरी को दलहन की तरह सजाय जा रहा है वह दूसी तरफ पिछले एक साल से राम जन्म भूमी मंदर के पुजारी पद की भरती प्रक्रिया चल रही है जिसमें खरीब तीन हजार पंड़ित राम लल्ला के इस भब्य मंदर के पुजारी पद को हासल करने के लिए कठिन परिक्षा और इंटर्वियू दे चुके हैं इसी बीच खबर आ रही है कि उत्तर प्रदेश के गाजिया बाद में रहने वाले 22 वर्ष ये मोहित पांड़े का आयोध्या राम मंदर में मुख्य पुजारी के रूप में चैन कर लिया गया है सेवा करना काफी जिम्मेदारी का काम है और यह जिम्मेदारी पिछले 31 सालों से आचारे सतेंद्रदास पूरी निश्ठा से निभाते आए हैं इन्होंने अपना पूरा जीवन रामलला के सेवा में अर्पत कर दिया है आपको बता दी कि संथ कबीर नगर में जन्मे सतेंद्रदास को वच्पन से ही प्रभुष्वराम में काफी लगाब था सन 1959 में वो हमेशा हमेशा के लिए अध्या आ गए जिसके बाद नब्वे के दशक में जब राम मंदर और बाबरी मजजद को लेकर विवाद चल रहा था तबी साल 1992 में आचारे सतेंद्रदास को राम जन्म भूमी मंदर के मुख्य पुजारी के रूप में निउप्त किया गया था तब से लेकर आज तक आचारे जी अपने इस कर्तब्वे को पूरी निष्ठा के साथ निभाते आए हैं और नए राम जन्म भूमी मंदर में भी शुरबात में आचारे सतेंद्रदास ही प्रधान पुजारी के रूप में राम लल्ला की सेवा करेंगे मगराब आचारे जी की उम्र 85 साल की हो चली है जिस वज़ा से उन्होंने उत्तरप्रदेश सरकार से मंदर के मुख्य पूजारी के रूप में अपना उत्तराधिकारी चुनने की बात रखी थी ताके रटार होने से पहले वो नए पूजारी को पूजारचना से जुड़े सभी नियम और प्रणालिया सिखा सके इसलिए 2023 के मध्धे में उत्तरप्रदेश सरकार ने राम मंदर के पूजारी की भूमिका के लिए करी न्युक्ती प्रक्रिया की शुरवात की थी जिसमें भाग लेने वाले 3000 पंड़तों में से 22 वर्षिया मोहित पांड़े का मुख्य पूजारी के रूप में जैन हुआ लेकिन ये कटिन भरती प्रक्रिया हुई कैसे आई जानते हैं दरसल दोस्तों श्रीराम मंदर तर्थ शेतर ट्रस्ट ने ऑक्टूबर के महीने में मंदर के पुजारी बनने के लिए आवेदन मांगे थे जिसमें बताई गई कुछ शर्त ये थी कि आवेदक के उमर 20-30 साल की बीच होनी चाहिए पारंपरि गुरुकुल श्रिक्षा अनिवारिय है और आवेदक श्रीराम नंदनी ये सेवा से युक्त यानि दिक्षा से युक्त होना चाहिए इस भरती पकुलिया में करीद 3000 पंडितों ने आवेदन दिया था जिनमें से युग्यता के आधार पर 200 मिद्वारों का इंटर्व्यू चुना गया जिनमें मुहित का नाम मिश्रामिल था आपको उता दे कि ये इंटर्व्यू पास करना कोई नौसीख्यों का खेल नहीं था क्योंकि इस की पैनल में ब्रिंदावन के प्रसद हिंदू पदेशक जैकांत मिश्रा और एउद्ध्या के दो महंत मितलीश नंदनी शर्ण और सत्यनराणदास शाबल थे जिने वेदो से लेकर पूजा की टकनीकों तक हिंदू धर्म से जुड़े हर विशय में संपून ग्यान है ऐसे में चुने गए सभी दोसो पंडित अपनी तयारियों में जट गए और इंटर्व्यू की तितिन अजदी काते ही आयोध्या वहाँ जगए क्योंकि उनका इंटर्व्यू एध्या में विश्वहिंदू परिशद के मुख्याले कार सेवक पूरम में लिया जाना था अब आप सोच रहे होंगे कि काफी लंबे समय तक चले इस इंटर्व्यू में श्रे राम मंदरतिर्थ ट्रस्ट शेत्र की पैनल ने उमिद्बारों से कौन-कौन से सवाल किये होंगे तो आपको बता दें कि इंटर्व्यू के दौरान राम लल्ला की पूजा अर्चुना से जुड़े कई सवाल पूचे गए थे जैसे कि राम नंदिये परम परा क्या है संध्याबंदन क्या है इसकी विधी क्या है इस पूजा के मंत्र क्या है इसके लिए करमकांड क्या है और भगवान श्यराम की पूजा के लिए कौन कौन से मंत्र है वगेरा अब ये सवाल इतने जादा मरत्पोन इसलिए थे क्योंकि राम मंदर की सेवा करना और आचारे सतिंदर दास का उत्तरा अधिकारी बनना काफी बड़ी जिम्मेदारी है और इसलिए योग ये पंडितों को इंटर्व्यू के दौरान उनके ग्यान और अनुश्रासन के आधार पर ही खोजा जा सकता है आसान शब्दों में ये परिक्षा एक तरह की पंडिताई का UPSC इंटर्व्यू थी जिसमें पैनल ने मैरित लिष्ट बनाई और दोसों में से अब 21 पुजारियों का चैन किया गया जिनमें से मुख्य पुजारी और 20 सहायक पुजारियों के रूप में चुने गए थे इनमें से सबसे ज़ादा चर्चित नाम है मोहित पांडे का क्योंकि इस 22 वर्षी युवक ने मुख्य पुजारी बनने के रेस में अपने से बड़े बड़े विद्वान पंडेतों को पचा दिया और न सर्फ पैनल बलके आचारे सतंद्र दास जी को भी मोहित काफी पसंद आया है लेकिन इन में ऐसी तो क्या खूबिया हैं जो इन्हें सबसे खास बनाती हैं जिसे लेकर वेद विद्विद्यापीट के आचारे लक्षमिकान पाधी ने बताया कि मोहित सीतापुर के रहने वाले हैं और जहां दस साल के उमर में जायतर बच्चे खेलकूद में लगे होते हैं वा इतनी चोटी उमर से ही मोहित ने रामायन महाभारत और वेद पढ़ना शुरू कर दिये थे इन्होंने दुग्देश्वरनात वेद विद्यापीट से अपनी सामवेशिक ग्रहन किये है इसके बाद वो आचारे पढ़ाई के लिए तिरुपाती चले गए जेहां इतनी चोटी उमर में आचारे बनने के बाद मोहित पढ़ने ने पंड़े टाई में पिएचडी की पढ़ाई भी शुरू कर दी साती आयोध्याराम मंदर में पोजारी बनने का अवसर देख उन्होंने तुरहन तावे दंदी दिया और अपने ग्यान अनुशासन और शुद्धा के बल पर मोहित ने इस कठिन परिक्षा में अवल दर्जा हासल किया बता जा रहा है कि मोहित रोज प्राता काल में उठ जाते हैं और नहा दोकर मंदर में जाकर इश्वर की पूजा अर्चना करते हैं जिसके बाद वो पढ़ाई करना शुरू करते हैं और उन्हें वेदो वाप पुराणों के बारे में जानना इतना पसंद है कि बहुत बार वो कई घंटों तक एकी जगा बैट कर अभ्यास करते रहते हैं मैं मोहित सादगी से बरा जीवन जीते हैं, सादा भोजन खाते हैं, सादे वस्तर पहनते हैं, हमेशा सर पट्री का लगाते हैं और वो जाना ध्यान करते हैं इसके अलावा वो सोशल मीडिया से दूर है, उने इस दुनिया के मौमाया में कोई दल्चस्पी नहीं है उनके चेहरे पर हमेशा तेज बना रहता है और उन्हें राम नंदी पूजा पंधती के बारे में संपून जानकारी है यहीं खूबियों ने मोहित पांडे को आवेदन करने वाले अन्य उमिद्वारों से खास बनाया है बतादे कि इस वक्त राम जन्म भूमी मंदर के लिए चुने गए अन्य बीस पूजारियों के साथ मोहित भी छे महीने की ट्रेनिंग के लिए गए हैं जहां उन्हें अपने जिम्मेदारियों को सतीकता वा निश्ठा से निभाने के लिए तैयार किया जाएगा साथ ही राम लल्ला की पूजा करने के तोर तरीके भी सिखाय जाएंगे इस ट्रेनिंग से वापस आकर ये सबी पूजारिया चारे सते नर्दास के निगरानी में मंदर में पूजा अरचना करना शुरू करेंगे और अगर ये अपने इस ट्रेनिंग में पास होते हैं तब ही इने पूजारी के रूप में निप्त करके सबी जिम्मेदारिया सौपी जाएगी हाला कि कुछ लोगों ने मुहित पांडे को अभी से ही मंदर का मुख्य पूजारी मान लिया था मगर इसी बीच ट्रे राम जन्म भूमे तर्थ शेतर ट्रस्ट के सबसे कामिश्वर चौपाल ने एक फेस्बुक पोस्ट के जरिये इन खबरों को गलत बताया है और का है कि कर्प्या ब्रामख खबरों पर ध्यान ना दे वहीं एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा कि राम मंदर के पोजारी सतिंदर दासी है और कोई नया पुरोहित नहीं चुना गया है अलाकि इंटर्व्यू के बाद एक कीस लोग का चैन किया गया है लेकिन उन्हें अभी छे महीने की च्वेनिंग नी जानी है उसके बाद योग्यता के आधार पर निरने लिया जाएगा आगे उन्होंने कहा कि ये बाद सत्य है कि सतिंदर दास बजूर्ग है लेकिन अभी भी वो मुख्य पोजारी का दायत को निभा रहे हैं और उनके उत्तरा अधिकारी के रूप में किसी का नाम तैय नहीं हुआ है यानि कि मुहित पांडे ने भले ही परक्षा पास कर ली है लेकिन वो मंदर के मुख्य पजारी बने गया नहीं या आने वाला वक्त ही बताएगा कलहाल आपको बतादी कि 22 जनवरी 2024 के दिन राम जन्वा भूमी मंदर के गर्व ग्रह में राम लल्ला की प्राण प्रतश्टा की जाएगी इसके जिम्मेदारी का सौभा गया चारे सतिन रिदास जी को प्राप्त हुआ है जिसके बाद राम नंदी पूजा पंधती से श्रेराम की पूजा आराधना की जाएगी और 24 जनवरी 2024 के दिन इस भब मंदर का उद्गाटन सामारोह आयोजित किया जाएगा पतादी की हनुमान 40 की तरही प्रभु श्रेराम की स्तुती के लिए नई पूथी यानि किताब पेश किया जाएगा जिसकी रचना हो चुकी है और उसे अंतिम रूप देने का काम चल रहा है तो दोस्तों आप भारत के किस शेहर से हैं और प्रभु श्राम के दर्शन के लिए आयोध्यानी किक्षा है या नहीं कॉमेंट्स में जरूर बताएं और राम जन भूमी मंदर के लिए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजे